Mehul खजाने की खोज में जंगल में घूम रहा था। बहुत दिनों के बाद वो एक रहस्यमय गुफा के पास पहुंचता है। Mehul को गुफा के अंदर तीन दरवाजे नजर आते हैं जो शायद उसे खजाने तक पहुंचा सकता था। वो एक दरवाजा खोलने ही वाला था कि तभी अचानक गुफा से आवाज आता है,
इनमें से एक दरवाजा एक मिनट में खुल सकता है।
पहला दरवाजे के पीछे एक ड्रैकुला है जो खून पीता है। दूसरे दरवाजे के पीछे एक ज़ॉम्बी था जो इंसानों को खा लेता था और तीसरे दरवाजे के पीछे एक वेयरवुल्फ था जो बहुत खूंखार था, इंसान देखते ही उसे मार देता था। Mehul को चार चीजें मिलता है, इनमें से कोई एक ही Mehul को गुफा से बाहर निकलने में मदद कर सकता है। तो बोलिए जासूस आर्मी, Mehul क्या चुनेगा? गन, कुल्हाड़ी, लकड़ी या मशाल? ध्यान से सोच के बताइए। गन सिर्फ भेड़िया को मार पाएगा, लकड़ी सिर्फ वैम्पायर को मार पाएगा, पर आग से चारों डरते हैं। Mehul वही चुनता है और वहाँ गुफा से बाहर निकल जाता है। आज सुबह Mehul अपने डॉगी के साथ पार्क में टहल रहा था। तभी अचानक किसी चीज से डॉगी डर जाता है और कॉलर तोड़ के भाग जाता है। Mehul उसे पकड़ नहीं पाता, पर उसे एक पेट शॉप के अंदर जाते हुए देख लेता है। शॉप के अंदर जाने पर Mehul को चार डॉगी नजर आता है जो उसके डॉगी के जैसा दिख रहा था। तो दोस्तों, क्या आप Mehul की मदद करेंगे उसके दोस्त को ढूंढने में? तो बोलिए कौन सा डॉगी Mehul का है? ए, बी, सी या डी? डी है सही जवाब। अगर आप डॉगी की गले के पट्टे को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि डी की गले में उसी रंग का पट्टा है जो Mehul की डॉगी के गले में था। चंदेल के राजा की महल से कोई उसका कीमती पत्थर चुरा लेता है। राजा चार लोगों को पकड़ता है और उसके महल में ले आता है। चारों कहते हैं वो निर्दोष है, हमने कुछ नहीं किया। राजा चोर को पकड़ने के लिए एक योजना बनाता है। वो उन चारों को एक एक लकड़ियां देता है और कहता है ये एक जादुई लकड़ी है जो चोर के घर में जाते ही दो इंच बड़ा हो जाएगा और जो चोर होगा उसकी लकड़ी बाकियों से बड़ी होगी। चारों लकड़ियां लेते हैं और अपने अपने घर चले जाते हैं। अगले दिन चारों अपनी लकड़ियों के साथ राजा के पास आता है। उन चारों की लकड़ियों को देखकर राजा समझ जाता है कि चोर कौन है। क्या आप बता सकते हैं कि चोर कौन है? ए, बी, सी या डी? ध्यान से देखकर बताइए। जवाब है डी। चोर को लगा घर जाने के बाद उसकी लकड़ी बड़ी हो गई है, इसीलिए वो लकड़ी को दो इंच काट देता है। इसीलिए उसके हाथ में जो लकड़ी है वो दूसरों से छोटी है। चोरी इसी ने किया है। एक चोर जेल में अपना बैराग तोड़कर बाहर चला आता है। वो जेल के ऑफिस से कुछ चीजें चुरा लेता है। जासूस Mehul जब जेल के ऑफिस में आता है तो जेल की नज़ारा देखकर वो चौंक जाता है। वो वहां से चोरी हुई सामान की एक लिस्ट बनाता है। क्या आप दोनों तस्वीरों को देखकर बता सकते हैं कि कितने सामान की चोरी हुआ है? सात, चार, छह या आठ?
क्या आपको पता लगा कि कितने सामानों की चोरी हुआ है? ऑफिस से छह चीजें चोरी हुआ है। एक बहुत खूबसूरत पेंटिंग को एग्जीबिशन के लिए लाया गया था। बहुत सारे लोग पेंटिंग को देखने आए थे। वो सब पेंटिंग की तस्वीरें भी ले रहे थे। अगले दिन पेंटिंग गैलरी से गायब हो जाता है। वहाँ के मालिक जासूस मेहुल को चोर को पकड़ने के लिए बुलाता है। वो जासूस मेहुल को बताता है रात में वहाँ तीन गार्ड को रखा गया था, शायद उन तीनों में से किसी एक ने ही चोरी किया है। मेहुल तीनों गार्ड के घर जाकर पूछताछ करता है। पहला गार्ड ने कहा, मेरी पोस्टिंग गैलरी के बाहर थी और मैं सिर्फ एक बार गैलरी के अंदर गया था अपने दोस्त से बात करने के लिए। दूसरा गार्ड ने बोला,
मेरी ड्यूटी गैलरी के अंदर ही थी, पर मुझे चोरी के बारे में कुछ नहीं पता।
तीसरे गार्ड ने बोला,
मेरी भी ड्यूटी गैलरी के बाहर थी, मैं सिर्फ एक बार ही बाथरूम जाने के लिए अंदर गया था।
तो जासूस आदमी क्या आप चोर को पकड़ पाए? तो बोलिए चोरी किसने किया, पहला, दूसरा या तीसरा गार्ड ने? अगर आप तीसरे गार्ड के घर पर लगी तस्वीर को देखेंगे तो पता चलेगा वो तस्वीर गैलरी में नहीं बल्कि उसके घर पर ही लिया गया है, मतलब चोरी इसी ने किया है। आयाल मेहुल के ऑफिस आता है और बताता है उसके बिजनेस पार्टनर रॉन ने आत्महत्या कर ली है। मैं और रॉन अपने निजी हेलीकॉप्टर में न्यूयॉर्क जा रहे थे। हम लोग कल की मीटिंग पर बात कर रहे थे। थोड़ी देर बाद मैं बाथरूम चला गया। मैं जब वापस आया तो रॉन नहीं था और हेलीकॉप्टर का दरवाजा भी खुला था। मुझे टेबल पर कुछ पेपर्स पड़ा हुआ मिला। मैंने तुरंत पायलट को वापस चलने के लिए कहा। मेहुल हेलीकॉप्टर की जांच करता है और उसे वो कागज भी मिलता है। सब कुछ देखने के बाद क्या आप बता सकते हैं यह हत्या या आत्महत्या थी? तो बोलिए दोस्तों, हत्या या आत्महत्या? अगर रॉन ने हेलीकॉप्टर का दरवाजा खुला होता तो हवा की दबाव के वजह से कागज उड़ गया होता, पर कागज तो टेबल पर ठीक ठाक है, मतलब कायल ने ही रॉन को धक्का मारा था। केविन रेगिस्तान में भटक जाता है। रेगिस्तान की धूप में उसका हालत खराब हो गया था। वो बहुत थक जाता है। चारों तरफ उसे एक भी पानी का बूंद नहीं मिलता। किसी तरह वो एक गुफा के पास पहुंचता है और उसके अंदर चला जाता है। गुफा के अंदर जाने पर उसे तीन दरवाजा नजर आता है। पहला दरवाजे के पीछे एक जहरीला सांप था। अगर केविन को वो काट लेता तो केविन की वहीं पर मौत हो जाती। दूसरे दरवाजे के पीछे बहुत तेज धार वाली ब्लेड है जो सेकंड्स में उसका टुकड़ा टुकड़ा कर देगा। और तीसरे दरवाजे के पीछे बहुत तेज करंट दौड़ रहा था। तो अगर आप केविन की जगह होते तो आप कौन सा दरवाजा चुनते, ए, बी या सी?
दरवाजा सी सही है। केविन की पैर में रबर का शू है जिन पर इलेक्ट्रिक करंट का कोई असर नहीं होगा, इसीलिए केविन दरवाजा सी चुनता है और गुफा से बाहर निकल जाता है। कल ईशा की ब्यूटी कॉन्टेस्ट था। प्रतियोगिता से पहले ईशा फूल की दुकान में कुछ फूल खरीदने जाती है। वहां पर कोई उसका हत्या कर देता है। Mehul फौरन वहां पहुंच जाता है। Mehul को प्रतियोगिता के तीन प्रतियोगी पर शक होता है। तीन प्रतियोगी में से कोई एक है कातिल। क्या आप बता सकते हैं हत्यारा कौन है? मिस ग्रीन, मिस पर्पल या मिस व्हाइट? ध्यान से देखिए, ईशा ने एक सुराग दिया था। उसने येलो और पर्पल फूल अपने हाथ में पकड़ा हुआ था। येलो और पर्पल मिलाकर ग्रीन कलर बनता है, मतलब मिस ग्रीन है कातिल। उसने ही ईशा का खून कर दिया था। आज सुबह मिस्टर रे को किसने चाकू मार के हत्या कर दिया था। Mehul घटनास्थल पर पहुंचकर हत्या की जांच करता है। Mehul घटनास्थल की अच्छी तरह जांच करता है पर उसे कोई सुराग नहीं मिलता। तो Mehul बागीचे में पहुंचकर माली से पूछताछ करता है। तुम्हारी मालिक की हत्या हो गई है, क्या तुम्हें कुछ पता है?
क्या सर की हत्या हो गई? किसने उन्हें चाकू मारा? मैं तो अभी अभी काम में आया हूँ, मुझे कुछ नहीं पता सर।
Mehul उसके बाद रसोईया से बात करता है। रसोईया, क्या सर की हत्या हो गई? मुझे कुछ नहीं पता, मैं तो खाना बना रहा था। दोनों में से कोई एक है हत्यारा। क्या आप बता सकते हैं खून किसने किया है, माली या रसोईया? तो ध्यान से सुनिए। माली Mehul से कहता है सर को किसने चाकू मारा, पर उसे कैसे पता कि सर की हत्या चाकू से हुआ है, जबकि वो तो तब आया भी नहीं था और Mehul ने भी उसे चाकू के बारे में कुछ नहीं बताया, मतलब खूनी वही है।